Hello everyone, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे न्यू क्यू कार्ड जो March 2021 में पूछे जा रहे हैं, साथ में उनके फॉलोअप्स, ताकि आपको आइडिया हो सके कि आप क्या क्या बोल सकते हैं इन टॉपिक्स और क्वेश्चंस पे। सबसे पहले जो टॉपिक आ रहा है कि talk about a time when someone said something that annoyed you. किसी ने कोई ऐसी बात कर दी जिससे आप नाराज हो गए या दुखी हो गए। इसमें आप कोई भी कुछ ऐसा कह सकते हो कि किसी फ्रेंड ने कोई ऐसी बात कर दी, किसी रिलेटिव ने कर दी, या फिर कोई ऐसी सिचुएशन हुई जिससे आपको जो भी हुआ सर्कमस्टेंसेस आप खुश नहीं थे उससे, या किसी ने आपके फ्रेंड या पेरेंट्स को लेके कुछ कह दिया और आपको अच्छा नहीं लगा, वो भी पब्लिकली। इसमें आपको पूरा सिचुएशन बतानी है कि कौन था वो, कैसे हुआ और क्या उसने ऐसा कहा जिससे आप अनॉयड हुए और फिर क्यों आप अनॉयड हुए और उसका क्या किया आपने, बंदे को कन्फ्रंट किया या फिर नाराजगी अपनी शो की, कैसे किया। इससे रिलेटेड जो डिस्कशन क्वेश्चन आ रहे हैं, why don't people from the younger generation like talking to the older generation, कि जो यंग जनरेशन के लोग हैं ओल्ड जनरेशन के लोगों से क्यों नहीं कम्युनिकेट करना चाहते, क्या कॉजेज है जनरेशन गैप की, what causes the generation gap, when in life does generation gap seem to be biggest. अब इस क्वेश्चन में आप कह सकते हो कि कब आपको लगता है कि जनरेशन गैप तो हर जनरेशन में होता है, पर किस जनरेशन का गैप आपको सबसे बिगेस्ट लगता है, जैसे ग्रैंड पेरेंट्स, ग्रैंड चिल्ड्रन। इसमें एक क्वेश्चन आता है how do you overcome the generation gap. अब देखिए जनरेशन में गैप तो रहेगा, ओवरकम हम कैसे कर सकते हैं। इसमें हम कह सकते हैं कि जो ओल्डर जनरेशन है उन्हें इनिशिएटिव लेना चाहिए कि वो यंगर जनरेशन के साथ घुल मिल जाए, उनके तौर तरीके अपनाएं। अगला जो क्यू कार्ड आ रहा है वो बहुत ओल्ड क्यू कार्ड है। I think सबको इस क्यू कार्ड के बारे में पता है, लेकिन ये March 2021 में पूछा जा रहा है। Talk about a toy you liked in your childhood, what it was, who gave it to you, how often you played with it and explain why it was special to you. अब इस टॉपिक में देखिए कोई भी टॉय आप बोल सकते हैं। जनरली लोग बोलते हैं डॉल और इलेक्ट्रॉनिक कार, और you can talk about electronic train और anything. Whatever toy you received in your childhood, you can tell कि अभी आपके पास वो है या नहीं है, किसने दिया, कब दिया। अब इसमें देखिए आप उसको अपना फर्स्ट बर्थडे टॉय ना कहें, क्योंकि तब हमें नहीं याद रहता कि वो मेरा फर्स्ट बर्थडे टॉय है। अगर फर्स्ट बर्थडे टॉय कहना भी है तो आप बताएंगे कि लेटर ऑन आपको पता चला कि ये टॉय आपको किसने दिया, या आपने ईयर्स तक उसको यूज किया, अभी भी आपके पास है रादर वो टॉय।
इसकी डिस्कशन में क्वेश्चन जो आते हैं वो आते हैं what type of toys do children like. आपने बताना है कि बच्चों को कैसे टॉयज पसंद हैं। Why do children like to play with toys of certain brands और कंपनीज। कुछ बच्चे पर्टिकुलर के उसी ब्रांड के उन्होंने टॉयज लेने हैं, उसका क्या रीज़न है, या तो फिर उनके पेरेंट्स उसी कंपनी को प्रेफरेंस देते हैं या बच्चों को वो टॉयज ही पसंद आते हैं। What do toy companies do to sell their toys? Of course वो एडवर्टीजमेंट करती हैं, वो ल्यूर करती हैं चिल्ड्रन को कुछ इस तरह की एडवर्टीजमेंट्स देके, ऑफर्स देके कि बच्चों को लगता है यही टॉय है। वो ऐसे डिस्प्ले करती है कि बच्चे परसुएड करते हैं अपने पेरेंट्स को बाय करने के लिए। Do children's preferences in toys change when they grow up? Of course. देखिए जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं उनकी टॉयज को लेके प्रेफरेंसेस भी बदलती है। इसमें आपको बताना है कि कैसे चेंज होती है। इसमें आप अपनी ही एग्जाम्पल ले सकते हैं क्योंकि आप भी ऑफ कोर्स चाइल्डहुड से गुजरे हैं, तो कैसे कैसे आपको टॉयज पहले पसंद थे, फिर लेटर ऑन कैसे पसंद थे, अब कैसे पसंद है। What kind of game should be compulsory in secondary school. जिसमें आपको गेम्स की बात करनी है। You should talk about physical, जो हमें गेम्स खिलाते हैं स्कूल में, जैसे cricket, badminton, any type of games you can talk about. Should older people play these games? Why or why not? Of course they should also play. It will keep them healthy and fit. एक और टॉपिक है जो फरवरी और मार्च में कंटिन्यूअसली रिपीट हो रहा है कि talk about a person who wears unusual cloth. इस पे बहुत स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि किस पे बोलें। मैंने काफी स्टूडेंट्स का देखा है, वो कहते हैं हम रणवीर सिंह का बोलेंगे। अब रणवीर सिंह सारे स्टूडेंट्स ही बोलेंगे। I think he is not the only person who wears unusual clothes. आपके आसपास भी काफी लोग होंगे जो अजीबो गरीब कपड़े पहनते हैं। अजीबो गरीब डजंट मीन कि हम रणवीर सिंह की एग्जांपल लें, कोई जो ट्रेंड से हटके यूज करते हैं क्लोथ्स उसको भी हम अनयूजुअली कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल these days अगर हम कहें like one particular colour और style is out of fashion and a person is wearing same style, that means that is unusual. और कई लोग खुद भी डिजाइन करते हैं अपने कपड़े बिल्कुल अलग तरह के, तो आप उसके बारे में भी बात कर सकते हैं। I think अगर आप अपने किसी नोन या आसपास के पर्सन के बारे में बोलें तो आप ज़्यादा डिटेल में बोल सकते हैं रादर देन अगर हम किसी एक्टर के बारे में बोलें। अब इसकी देखिए डिस्कशन में कैसे क्वेश्चन पूछते हैं। What clothes do people normally wear in your country? Do young people wear the same fashion as old? Of course, some old people are following the same fashion, some are not. You can talk about this. And why do you think some people prefer comfortable clothes to fashionable? इसमें भी आप बता सकते हैं कि कंफर्टेबल क्लोथ्स, क्योंकि कई लोग क्लोथ्स पे इतना ध्यान नहीं देते, उनको अपने काम पे, अपने जो भी उसके गोल्स हैं उस पर फोकस करना होता है, तो वो इतना फैशनेबल नहीं रहते और वो लोग फैशन फॉलो नहीं करते और वो जैसे कपड़े चाहते हैं वैसे पहनते हैं। अनयूजुअल नहीं पहनते बट कंफर्टेबल पहनते हैं।
Do people in your country buy clothes online? Of course, इसमें आप लाइव एग्जांपल अपनी भी दे सकते हैं कि I have bought so many clothes online, but generally आपको लोगों का ही बताना है कि क्यों खरीदने लग गए। इसमें आप कोविड का भी ऐड कर सकते हैं कि आजकल लोग प्रेफर नहीं करते स्टोर्स में जाना, रश में, क्राउड में जाना, तो लोग ऑनलाइन प्रेफर कर रहे हैं और after Covid situation more people have started buying online. अगला क्वेश्चन है why would some people prefer to shop in store. देखिए अभी हमने कहा कि ऑनलाइन का ट्रेंड है, पर कई लोग फिर भी स्टोर से ही खरीदते हैं, तो उसमें आप बता सकते हैं कि कुछ लोगों को ट्राई करना होता है, पर्सनली देखना होता है, उसको चेक करना होता है, क्योंकि कई लोग नहीं ट्रस्ट करते ऑनलाइन। नेक्स्ट टॉपिक जो मार्च में पूछा गया है वो है talk about a skill you would like to teach others, और उसमें उन्होंने ऑप्शंस भी दे दी लाइक ड्राइविंग, मैथमेटिक्स, कुकिंग। अब इसमें देखिए पहले आपको बताना है स्किल कौन सी है, क्योंकि उसने ऑप्शंस दिए हैं mathematics, cooking, driving. How you learn it, पहले आपने कैसे सीखी, who you would teach, किसको सिखाना चाहते हैं और क्यों उसको आप ये स्किल सिखाना चाहते हैं। इसमें आप बोल सकते हैं जैसे आपके किसी फैमिली मेंबर को कुकिंग नहीं आती, आपको आती है, या उसको ड्राइविंग नहीं आती, वो बंदा डिपेंडेंट है किसी पे हमेशा, तो आप चाहते हो कि आपकी सिस्टर ब्रदर जो भी है वो इंडिपेंडेंट हो जाए, क्योंकि जब अगर ड्राइविंग आती होगी बंदा अपने आप से ड्राइव करके कहीं भी चला जा सकता है। तो इसमें आप बता सकते हो पहले आपको कैसे आती है ये स्किल, आपको किसने सिखाई और आप क्यों सोचते हो कि इस बंदे को सीखनी चाहिए और आप कैसे सिखाओगे। तो आप बता सकते हो कि I can teach him well because उसको ये फियर है, मुझे लगता है मैं ही उसको मोटिवेट कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। इसके जो डिस्कशन क्वेश्चन है उसमें आता है what other skills do you think a teacher should have aside from teaching. अब देखिए टीचिंग के अलावा टीचर में कौन सी स्किल हो, मोटिवेशनल, ऑर्गेनाइजेशनल स्किल, कैसे मैनेज करना है क्लास को, हर तरह के स्टूडेंट को। What are some modern ways to teach. Modern ways में हम आजकल ऑडियो विजुअल, आजकल तो ऑनलाइन आपको पता ही है नए नए ट्रेंड शुरू हो चुके हैं, online tutorials and all. Should teaching have elements of fun in it. देखिए अब इसमें उसने पूछा है कि टीचिंग में थोड़ा कुछ फन होना चाहिए, ऑफ कोर्स फन होना चाहिए, नहीं तो वो बहुत बोरिंग हो जाएगी। What are the most important skills you can learn. इसमें आप बता सकते हैं कौन सी स्किल आपको लगता है कि सीखनी बहुत जरूरी है, चाहे वो स्विमिंग हो, ड्राइविंग हो। आजकल आप गुड कम्युनिकेशन स्किल्स भी कह सकते हैं क्योंकि it matters a lot. अगला जो टॉपिक आ रहा है वो आ रहा है describe an occasion when you tried a food for the first time, when was it, where was it, what was the food and explain whether you liked it और नॉट. देखिए इसमें आपको बताना है कोई भी फूड जो आपने फर्स्ट टाइम ट्राई किया है। इसमें देखिए आपको जरूरी नहीं आप फॉरेन फूड का जिक्र करें, इसमें हो सकता है कि आपने कभी इंडियन फूड किसी और स्टेट का ही ट्राई किया हो, जैसे गुजराती, Maharashtrian, South Indian. तो आप बता सकते हैं कि आपने वो कौन सा particular food first time try किया, कहाँ ट्राई किया, कैसा लगा। क्योंकि कई बार हमारा टेस्ट डेवलप नहीं होता, हो सकता है आपको फर्स्ट टाइम वो अच्छा ही ना लगा हो। तो जरूरी नहीं इसमें आपको चाइनीज, इटालियन ही बोलना है, आप कोई भी इंडियन फूड जो आपने फर्स्ट टाइम ट्राई किया है उसके बारे में बात कर सकते हैं। इसके फॉलोअप में देखिए क्या पूछा जा सकता है आपको, what kind of food is popular in your country, do older and young people have different food preferences. तो आप बता सकते हैं कैसी फूड प्रेफरेंसेज है यंग और ओल्ड की, क्योंकि ओल्ड लोग थोड़े हेल्थ कॉन्शियस हो जाते हैं, वो थोड़ा और तरह का खाना खाते हैं। Do you think young people will change their taste in food in future? Of course they can, क्योंकि अभी न्यू न्यू एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं। आप इसमें ये नहीं कह सकते, देखिए इसमें कभी भी याद रखना, आपने ऐसा आंसर नहीं देना जब फ्यूचर की बात आती है। कुछ स्टूडेंट कहते हैं future is unpredictable and all. No no no, you need not to say this. यहाँ पे बात उसने पूछी है कि क्या उनका चेंज होगा टेस्ट, तो आप कह सकते हैं हाँ नए एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, हो सकता है फूड में भी नई नई चीजें आ जाए। Who should be responsible for teaching children healthy food habits, teachers और the families? इसमें आप अपना ओपिनियन दे सकते हैं कि कौन ज़्यादा अच्छे से टीच कर सकता है, अगर दोनों टीच कर सकते हैं तो कैसे टीच कर सकते हैं। आप आंसर हमेशा नेचुरली दें, कोई भी प्रिपेयर्ड आंसर देने की कोशिश ना करें। और इसमें आपको ऐसे जाने की जरूरत नहीं, both can teach, both are like this. You can say that families, I think we learn our basic habits from our families, so you can go in favour of that as well. It is your opinion. Can social media influence people to follow healthy eating habits? Of course, yes. Social media, जिसके बिना आजकल हमारा गुजारा ही नहीं। हम सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किससे हो रहे हैं? सोशल मीडिया से, हमारी हर तरह की हैबिट्स को लेके। तो ऑफ कोर्स हमारी ईटिंग हैबिट्स भी उससे इन्फ्लुएंस हो रही है। तो इसमें आप बताएंगे, एग्जाम्पल भी दे सकते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है, talk about an instance when you change your opinion had to make a new decision. अब ये देखिए इस टॉपिक में आप क्या बोल सकते हैं कि कोई ऐसी सिचुएशन हुई, आपने अपना ओपिनियन बदला और आपको नया डिसीजन लेना पड़ा। What was the decision, when and where, how did people react to it, how did you feel about the decision later. इसमें जो सकता है आपका किसी चीज़ को लेके पर्टिकुलर एक ओपिनियन था, जैसे आप हमेशा से क्रिटिसाइज करते थे फॉरेन जाने को लेके कि क्यों जाना है, अपनी कंट्री को क्यों छोड़ना है। लेटर ऑन आपने अपना ओपिनियन चेंज किया और आपने प्लान किया कि आप बाहर जाके पढ़ाई करेंगे, और फिर जो लोग आपको जानते थे उनका क्या रिएक्शन है, क्योंकि दे वर अवेयर कि आपका क्या ओपिनियन है उसके बारे में। फिर आप उसमें रीज़न देंगे कि आपने वो डिसीजन क्यों लिया है, उसके क्या बेनिफिट्स होने वाले हैं। एक और हो सकता है इसमें, जैसे कि आपने अपना ओपिनियन चेंज किया किसी पर्टिकुलर प्लेस को लेके कि आपको वो प्लेस पहले पसंद नहीं थी, फिर आपने वहाँ शिफ्ट होने का सोचा, क्यों सोचा और उसका क्या आपको कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए, it was good decision और नॉट. इसकी डिस्कशन में क्वेश्चंस आते हैं। Do you believe change is an important thing? Of course change is अदरवाइज हमारी लाइफ डल एंड बोरिंग हो जाएगी। चेंज बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्सेप्ट करना कईयों को मुश्किल होता है, तो आप ये भी बता सकते हैं। Do you think social media is shaping our decision? ये हमने पहले भी डिस्कस किया है। ऑफ कोर्स आजकल हम देखेंगे हमें गवर्नमेंट को लेके, पॉलिसीज को लेके हमारे डिसीजन जो है सोशल मीडिया से ही इन्फ्लुएंस होते हैं। अगर हम कोई पोस्ट उसके अगेंस्ट देख लेते हैं तो हम भी उसके अगेंस्ट है, फॉर देख लेते हैं तो हम भी कहते हैं it's good. Do you think famous people affect people of certain age more than other? Yes, youngsters they get more influenced by famous people. आपने देखा ही होगा जितने भी सेलिब्रिटीज हैं वो यंगस्टर्स को ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं और उनके फॉलोअर्स भी यही एज ग्रुप वाले होते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है, do you think we need people in the country who express opinions openly? Of course we need more people like this, क्योंकि अगर लोग एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे अपना ओपिनियन तो हमारी कंट्री आगे कैसे बढ़ेगी। नेक्स्ट जो क्यू कार्ड आ रहा है, describe a time when you encouraged a person to do something they did not want to do. आपने किसी पर्सन को इनकरेज किया कुछ ऐसा करने को जो वो करना नहीं चाहते थे। इसके क्या है क्वेश्चंस कि कौन है वो पर्सन, कैसे आपने उसको इनकरेज किया, उसका रिएक्शन कैसा था और आपने क्यों इनकरेज किया। अब देखिए इसमें आप किसी का ये भी बता सकते हैं, आपने किसी फ्रेंड या फैमिली मेंबर को उसका फियर ओवरकम कराया। जैसे किसी को वाटर से डर लगता था, हाइट से डर लगता था, आपने उसको जैसे स्काई डाइविंग और पैराग्लाइडिंग ट्राई करा दी। या किसी को पानी से डर लगता था, वो इंजॉय नहीं कर पाता था कोई भी वाटर एक्टिविटीज, आपने उसको स्विमिंग सीखने को मोटिवेट किया। दो उसको बहुत मुश्किल लगा स्टार्टिंग में, लेकिन अब उसको बहुत अच्छा लग रहा है और वो अच्छा स्विमर बन गया या बन गई और वो इंजॉय भी करते हैं वाटर एक्टिविटीज़ और वो आपको अप्रिशिएट भी कर रहे हैं कि आपने उसको इनकरेज किया जो चीज़ वो नहीं करना चाहते थे। जरूरी नहीं है एक्टिविटीज़ को लेके हो, आप ऐसा भी कह सकते हैं कि जैसे किसी आपकी फ्रेंड या फैमिली मेम्बर ने डिसीजन लिया कि वो स्टडी छोड़ देंगे क्योंकि उनका इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन आपने उनको इनकरेज किया कि स्टडी की बहुत वैल्यू है, तो अगले ने फिर आगे स्टडी कंटिन्यू की, लेटर ऑन उनका इंटरेस्ट भी जनरेट हो गया और वो आप बहुत अच्छी पोजीशन पे हैं या बहुत अच्छा कर रहे हैं लाइफ में। तो आप ऐसा कुछ भी इसके बारे में भी बोल सकते हैं। इसके देखिए डिस्कशन क्वेश्चंस में क्या आता है, why do parents encourage their children to do new things. देखिए पेरेंट्स ही इनकरेज कर सकते हैं अपने बच्चों को सबसे अच्छा, तो ऑफ कोर्स वो नई चीज़ें ट्राई करने को कहते हैं, तभी उनके बच्चे लाइफ में एक्सेल करेंगे। In what ways do they motivate their children? वो बच्चों को कैसे मोटिवेट करते हैं? कई लोग रिवार्ड्स दे देते हैं, कोई गिफ्ट दे देता है, कोई अप्रिशिएट कर देता है, कोई अपनी एग्जाम्पल दे देता है। Should parents reward their children with prizes for doing well? देखिए इसमें थोड़ा सा है, आप कह सकते हो कि नहीं। क्यों? क्योंकि अगर वो हमेशा ही उन्हें रिवार्ड्स देंगे तो बच्चे एक तरह से it is kind of bribe, बच्चे सोचेंगे कि हमें ब्राइब मिल रही है इसीलिए वो अच्छा अच्छा करेंगे। तो उनको सिर्फ मोटिवेशन या अप्रिसिएशन भी दी जा सकती है, जरूरी नहीं हर बार ही रिवार्ड दिया जाए।
How can employers motivate their workers to do better at work? ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि एम्प्लॉयर कैसे मोटिवेट करे वर्कर्स को अच्छा काम करने के लिए। Of course again they can also appreciate, they can give them incentives, they can give them holidays as a gift. So बहुत बहुत ज़्यादा तरीके हैं जिससे वो इनको मोटिवेट कर सकते हैं और इवन वो उनको रिवार्ड्स भी दे सकते हैं, some kind of trophy as an employee of the year, employee of the month और सर्टिफिकेट्स। इससे एम्प्लॉयज़ को काफ़ी मोटिवेशन मिलती है। लास्ट क्वेश्चन देखिए, what is better to offer money or more time off work to motivate an employee? अब इसमें उसने पूछ लिया, पहले पूछा कि कैसे मोटिवेट करें, इसमें पूछा कि पैसे दे के करें या उन्हें छुट्टी दे दे, मोर टाइम ऑफ वर्क। तो इसमें देखिए आप अपना ओपिनियन देना है आपने, इसमें आप ये ना कहना कि वो भी अच्छा है वो भी अच्छा है, ये कोई आप वो ऐसे राइटिंग नहीं कर रहे जिसमें आपने कंक्लूजन देना है। This is just a question. तो अगर आपको लगता है कि मनी, आप ये कह सकते हो सम पीपल या most of the people work for money, so it's good if they give the monetary advantage. And लेकिन अगर आपको लगता है पर्सनली कि more time off work because these days employees are working over time, they are working for long hours, तो आप अपना ओपिनियन देंगे। तो आज जो हमने टॉपिक्स किए हैं ये अभी तक मार्च में पूछे जा रहे हैं, हो सकता है आपको भी एग्जाम में ये टॉपिक पूछे जाएं। तो हमने एक थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन और आइडियाज़ दिए हैं आपको कि आप इनको कैसे अटेम्प्ट करें। बाकी आपको कोई भी क्रैमिंग नहीं करनी, कहीं से भी प्रिपेयर्ड आंसर्स तैयार नहीं करने, जो आपके मन में आता है वो दें। ट्राई करें कि आप बहुत नेचुरल आंसर्स दें, प्रिपेयर्ड आंसर्स ना साउंड करें। कई स्टूडेंट्स का क्या होता है, इवन वो प्रिपेयर्ड आंसर्स नहीं दे रहे तो भी वो ऐसे ही लगता है कि जैसे वो क्रैमिंग करके आए हुए हैं। तो इसमें आपको थोड़ा नेचुरल साउंड करना होता है। Treat it like a formal conversation only. I hope ये वीडियो आपको हेल्प करेगा आपकी IELTS speaking में। For more videos like this please subscribe our channel. Thank you.